हेलो गाइस, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे समय से पहले क्यों हो जाती हैं आइब्रो सफ़ेद। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि उनके बाल तो सफ़ेद होते ही हैं, लेकिन उनकी आइब्रो भी सफ़ेद होने लगती हैं। आँखों की खूबसूरती बढ़ाती हैं आइब्रो, यानी भौवें, जब वह काली और घनी होती हैं। लेकिन स्ट्रेस, मेकअप का अधिक इस्तेमाल, ये सब कारण हैं आइब्रो के बाल सफ़ेद होने के। और भी अन्य कारण हैं जैसे पोषण की कमी, अधिक स्ट्रेस लेना, नींद पूरी ना लेना, हार्मोन्स में बदलाव, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का ज़्यादा इस्तेमाल, हाइपोथायराइडिज्म नामक बीमारी आइब्रो को सफ़ेद बनाने के कारणों में से ये सारे कारण होते हैं। अब बात करते हैं कि आइब्रो को काला करने के लिए घरेलू उपाय कौन-कौन से हैं जिन्हें अपनाकर आप अपनी सफ़ेद हुई आइब्रो से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको कच्चा दूध का इस्तेमाल करना चाहिए। रोज़ दिन में एक बार अपनी आइब्रो पर कच्चा दूध लगाएं। ऐसा करने से आपकी आइब्रो के बाल घने और काले होने शुरू हो जाते हैं। सेकंड है ऑलिव ऑयल। रात को सोने से पहले ऑलिव ऑयल से आइब्रो की मसाज करें और ओवरनाइट लगाकर रखें। सुबह इसे साफ़ कर लें। इसे आइब्रो काली और घनी होने लगती हैं। थर्ड है जो कि सबसे बेस्ट तरीका है आइब्रो को प्राकृतिक रूप से काला करने का। इसके लिए आपको आंवले पाउडर का पेस्ट बनाकर अपनी आइब्रो पर लगाना चाहिए और जब वह सूख जाए तो उसे पानी से धो लेना चाहिए। ऐसा आपको रोज़ रात को सोने से पहले करना चाहिए और आपके बाल नेचुरली ब्लैक होने लगेंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें आइब्रो के बाल क्यों हैं सफ़ेद और क्या है इनका घरेलू इलाज। आशा करती हूँ कि आप सब लोगों को वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank.